पाली सीखो भाग दो पिछले एपिसोड में, पिछले भाग में सर और वेंजन इनके वारे में बताया गया था कि पाली में कितने सद्ध होते हैं, कितने अक्खर होते हैं पाली में जो वोविल्स होते हैं या जो सर होते हैं जिनको सरा बोलते हैं या जिनको संस्कारित भासा में स्वर बोलते हैं, वे आठ भी होते हैं और दस भी होते हैं, आठ और दस का यहां कोई जादा बड़ा भेदिया जादा बड़ा चक्कर नहीं है, एक छोटी सी बात है, पहला जो सर होता है, देव नागरी लिपी के अंदर, ये देव नागरी ल पालन किया हो या करता हो, ऐसे व्यक्ति को देव बोलते हैं, और नाग इसमें सब्देश का मतलब भारत के जो लोग हैं, भारत के किसी नाग व्यक्ति नहीं ये बनाई है, और री का जो मतलब होता है, वो रू से होता है, रू का मतलब होता है, अटरिंग, अटरिंग का मतल शब्द को बनाने की कोशिस करता है, उसको रू बोलते हैं पाली के अंदर, तो देव नागरी, यानि देव नागरू से देव नागरी हुआ है, और ये भारत के किसी नागवनसी व्यक्ति ने, या सम्हू ने, या किसी भिक्कु ने, ये जो लिपी है, ये जो अक्षर है, में शब्द बना जब शे और के शे मिलके छे बना यह बड़ा सिंपल सा है मैंने बहुत बार बताया भी है तो यहां जो पहला सर आता है अगर एक सर होगा तो उसको सर बोलेंगे और बहुत सारे सर होंगे तो उनको सरा बोलेंगे तो यहां जो पहला सर है वो जो पहला सद है ए पाली का पहला अखर भी है और पहला सर भी है यानि कि पाली अखर माला का पहला अखर ए है ए की जो सबसे खास बात है कि ये प्रिफिक्स भी है प्रिफिक्स का मतलब है ये उपसग भी है उपसग का मतलब है कि सब्द से पहले लग के सब्द के अर्थ को बदल देता है जैसे कुसल से पहले अगर ये लग जाए तो ए कुसल हो जाता है यानि जो कुसवहा लोग थे, जो कुसल लोग थे, जो निप्ण लोग थे कुस वाहा अगर ये ए लग जाए तो ऐसे वेक्ट्यू qiol बोलेंगे जो क्सल नहीं है जो निप्ड नहीं है तो ऐ कुसल हो गया या जैसे नियाइत है तो नियमित में अगर ए लगा देंगे तो ऐ नियमित हो जाएगा नियमित का मतलब regular हो गया और ए नियमित का मतलब irregular हो गया तो ये ऐसे करके ए लगाने से वो negative सब्द का अर्थ बन जाता है नकारात्मक, निसेदात्मक, यानि निशेद, पाली में इसको निसेद बोलते है क्योंग शेद पाली में सटकोन वाला है नहीं, तो निसेदात्मक बन जाता है या निसेद जैसे negative बन जाता है जैसे गती का ए गती बन जाता है या जो जनन है उसका ए जनन बन जाता है और खित का ए खित बन जाता है यानि छित का अच्छितर बन जाता है ए लगाने से ये पाली का पहला सर और पहला अखर है इसको सर जो बोलते हैं सर का मतलब होता है सर यानि सर का मतलब है आवाज पाली में सर जो बोलते हैं वो आवाज को बोलते है यानि कि जो आवाज निकालता है बच्चा उसको सर बोलते हैं सर और आवाज एक ही बात है जब भी कोई दुनिया में व्यक्ति या जानवर बोलेगा तो सबसे पहले वो आवाज जो देता है उसको सर का है और पहली आवाज क्या होती है? पहली आवाज बड़ी सिंपल सी होती है आ, ए, ए, उ, ए, ए, उ ये सारी दुनिया में इनको वोविस बोलते हैं और यही वो आवाज है इसलिए आवाज का नाम ही सर है यहाँ पर जो दूसरा सर है वो है आ यह पाली का, पाली अक्रमाला का दूसरा सद भी है आ, आ का मतलब है कि आ अगर किसी में लग जाता है जैसे कोस में अगर आ लग जाए तो अकोस हो जाता है यानि आक्रोस हो जाता है बाद में इसको संस्कारिट भासा में आक्रोस बोला जैसे कहते न AGREE ये बड़ा कोस रहा है कोस ने का मतलब है कि बहुत जङदा क्रोधित है बहुत जङदा गुस्से में है बहुत जङदा वो बियूजिंग कर रहा है गाली बक्रा है, अक्को सती, कोस्ती में अगर आ लग जाता है, तो वो जाता है, अक्को सती, तो आ का मतलब यहां ऐसा भी आता है, ततिय यानि जो तीसरा सर है, वो है E, E जो है वो छोटी E है, और जो चोथा सर है, वो है बड़ी E, यह दोनों सिंपल हैं, इनके अर्थ नहीं है, तो जो पांचमा सर है, वो है छोटा O, और बड़ा O जो है वो छटा सर है, सातमा और आठमा जो सर है, वो दोनों एक ही हैं, यानि कि अगर हम यह कहते हैं, कि अवाज आ रही है किसकी E की, तो E हमारा सातमा भी है और आठमा भी है, सातमा आठमा इसलिए मने जाते ह क्योंकि मोगलना ने जो व्यक्रण लिखी या मोगलना ने जो व्यक्रण मनाई उन्होंने ए को दो माना दो कैसे माना दो ऐसे माना कि एक जैसे एका की एका की में जो ए है वो एक मात्रा की आवाज देता है और एथ एथ अगर बोलते हैं पाली के अंदर तो यह ऐसी आवाज देता है जैसे हलकी आवाज है तो यहां उन्होंने लंबी आवाज को और छोटी आवाज यानि जो short voice है और जो long voice है उनको अलग-अलग माना एकाकी और एथ ए जो लगते हैं दोनों में उनकी आवाज दोनों अलग-अलग है ऐसे ध्यान दीजिए एकाकी एकाकी में एक मात्रावाला ए है और एथ में एकी आवाज नहीं आती तो मोगल लेंड ने इसको ए और ए करके माना इसलिए ये आवाज थोड़ी सी बल जाती है मगर लिखने का तरीका पाली में सिर्फ एक ही है दो मात्रावाला तरीका नहीं है बोलने में अंतर हो सकता है मगर लिखने में अंतर नहीं है इसलिए इसको साथमा आठमा बोलते है या अगर इसको आप कच्चायन की व्यक्रण बोलेंगे तो कच्चायन की व्यक्रण में ये सिर्फ सात्मा है और आठमा जो आता है कच्चायन की व्यक्रण में वो आता है O और मोगल लैन की व्यक्रण के हिसाब से वो आता है 9 और 10 ओ जो आता है ओ का मतलब है जैसे ओ काक ओ काक में ओ की आवाज आती है और अगर हम खाली ओ करें तो ओ की आवाज एक ओ वाली आती है यानि ओ काक में दो ओ की आवाज है और ओ क में एक ओ की आवाज है इसलिए जो मोगल लैन है उन्होंने अपनी वेक्टर में इनको ओ और और जालतर जो पाली के अंदर लिखा हुआ है उसमें दो मात्राइं कहीं में आपको नहीं मिलेंगी, ना A पे दो मात्राइं मिलेंगी ना O पे मिलेंगी, इसलिए जो सर की संख्या है वो आठ ही मानी जाती है, पूरी पाली में आठ ही लिखी गई है, बोलने का तरीका थोड़ा बहुत एत का और एकाकी का या ओका और ओका का थोड़ा सा अंतर हो सकता है मगर लिखने का तरीका सेम हैं ये पाली के स्वर हैं ये पाली के सर हैं ये पाली के सरा हैं ये पाली के वोविल्स हैं उसके बाद आएंगे पाली के वेंजन पाली के वेंजन बहुती सिंपल है और कुछ वेंजन तो ऐसे हैं जिनका अर्थ पूरे अर्थ को इतना इंपोरेंट बना देता है जिसका कहीं कोई जवाब नहीं है धन्यवाद झाली के वेंजन नहीं है कर दो कर दो